हेलो स्टूडेंट्स, मैं जानती हूँ आप लोग अभी बहुत ज़्यादा वरीड हैं अपने कल के पेपर के लिए। तो आपने चाहे बेसिक mathematics चूज़ करा है, चाहे स्टैंडर्ड mathematics चूज़ करा है, कुछ क्वेश्चंस मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ जो question paper में हंड्रेड परसेंट आपको मिलेंगे। इन क्वेश्चंस को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना और ध्यान से पूरा वीडियो देखना है ताकि आप इस वीडियो को देखने के बाद रिलैक्स फील करें, बिल्कुल भी टेंस नहीं होना है। अगर ये क्वेश्चंस आपको आते हैं तो पॉजिटिव साइन है कि आप सही ट्रैक पर हैं, कल आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। और अगर आपको अभी भी डर लग रहा है या आप अभी भी परेशान हैं तो इतने क्वेश्चन एटलीस्ट आप करें और रिलैक्स हो जाए। सबसे पहले मैं शुरू कर रही हूँ चैप्टर नंबर वन से, जहाँ पर आपके पास prove that root three is irrational या रूट टू इज इरेशनल या रूट फाइव इज इरेशनल का क्वेश्चन एग्जामिनेशन हॉल में आपको मिल सकता है। इसके अलावा वो साथ में कुछ अटैचमेंट भी कर सकता है कि show that five minus root three is irrational, तो प्लस या माइनस के ज़्यादा चांसेस हैं कि कोई भी नंबर के साथ कोई नंबर ऐड या सब्ट्रैक्ट में होगा, तो लेकिन प्रोसेस सबका सेम होगा। तो आप ये दो क्वेश्चन बहुत अच्छे से करें, इनमें से एक क्वेश्चन आने के बहुत चांसेस हैं और ये टू या थ्री मार्क्स में आपको पक्का कल एग्जाम में मिलेगा। इसके बाद हमने ग्राफ के क्वेश्चन देखे हैं कि कुछ टाइम से ग्राफ के क्वेश्चन नहीं आ रहे, लेकिन अब की बार क्योंकि सब्जेक्टिव पेपर हो रहा है तो इसके बहुत चांसेस हैं कि आपको ग्राफ का क्वेश्चन एग्जामिनेशन हॉल में मिले। तो इस क्वेश्चन को आप ज़रूर करेंगे कि आपको ग्राफ की प्लॉटिंग सही से आती है नहीं आती, और ये क्वेश्चन भी आपका थ्री मार्क्स या फाइव मार्क्स में जाता है। तो अच्छे से प्लॉटिंग करनी है, x axis, y axis, zero और सारे कोऑर्डिनेट सही से मेंशन करने हैं ताकि आपको इसमें फुल मार्क्स मिले। इसके बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपको एक वैल्यू फाइंड आउट करने का क्वेश्चन ज़रूर मिल सकता है। जैसे यहाँ पर आपको वैल्यू फाइंड करनी है के की, रूट्स रियल भी दिए हो सकते हैं, इक्वल भी दिए हो सकते हैं, कोई भी कंडीशन लगा के आपको दिया जा सकता है, तो आपको ये अच्छे से तैयार करना है। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो होगा एपी से। जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि एपी में या तो सम होगा या फिर एनथ टर्म होगा, तो ये दोनों ही चीज़ें बहुत सिंपल है। तो सम का भी क्वेश्चन आपको तैयार करना है, आपके सामने एग्जाम्पल है, और एनथ टर्म में भी कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो इस तरह के क्वेश्चन आप एपी से ज़रूर तैयार करें। इसके बाद एक बहुत ही छोटा सा चैप्टर आता है Coordinate Geometry, डिस्टेंस फार्मूला और सेक्शन फार्मूला। बस दो फॉर्मूले यूज़ करते हुए आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। एग्जाम्पल्स मैंने दिए हुए हैं, इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप इन्हें भी स्किप नहीं करेंगे। ट्रायंगल और सर्कल चैप्टर नो डाउट मुश्किल पड़ेंगे अगर आपने इसकी पहले तैयारी नहीं करी है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिसमें आपको मार्क्स मिल सकते हैं, जैसे कि थ्योरम, बीपीटी थ्योरम बहुत अच्छे से तैयार करके जाइएगा, आने के काफ़ी चांसेस हैं। इसी तरह से हमारी सर्कल की भी थ्योरम है जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही है, इन दोनों थ्योरम्स को बहुत अच्छे से तैयार करिएगा। ये क्वेश्चन भी आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिला है, तो आप इसे भी स्किप नहीं करेंगे, इसको भी एक बार ज़रूर देखेंगे। इसके बाद आता है Trigonometry और मेंसुरेशन। इन दोनों ही चैप्टर्स में बड़ा मुश्किल होता है कहना कि किस तरह के क्वेश्चन एग्जामिनर सेट करेगा। तो आपने क्या करना है, आप जितना हो सके इसके फॉर्मूलाज जो आपकी टेबल है अच्छे से याद कर लीजिए, फॉर्मूला याद कर लीजिए।
उसे बहुत अच्छे से तैयार करिए, आपकी आइडेंटिटीज़ हैं उन्हें।
इसी तरह से मेंसुरेशन में भी जितने फॉर्मूलाज हैं एटलीस्ट आप उसको कर लीजिए, क्योंकि अगर आपने सही जज करा कि इस फिगर में ये ये चीज़ें गिवन है और ये फॉर्मूला लगेगा, लाइक वॉल्यूम का लगेगा या सरफेस एरिया का लगेगा, तो आप उसे एक एक्सटेंट तक, एक लेवल तक तो कर ही सकते हो। और बाई चांस ये भी हो सकता है कि कैलकुलेशन इजी हो तो आप उसको फाइनल आंसर तक भी पहुंचा पाओ। और आपको पता है बोर्ड में स्टेप मार्किंग होती है, स्टेप चेकिंग होती है, तो हो सकता है आप क्वेश्चन के करेक्ट आंसर तक भी पहुंच जाओ। तो होप फॉर द बेस्ट, बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। कॉन्फिडेंस के साथ जितनी आपने पढ़ाई करी है उसे अपने दिमाग में फीड कर लो और आराम से जाके इत्मीनान से कल अपना पेपर दे आओ। Hope for the best.